Hello everyone, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी स्टूडेंट्स class 9th और क्लास 10th की साइंस, वो भी फुल कंप्लीट डिटेल कोर्स के साथ, जिसके अंदर मैं आपको डीपीपीज भी प्रोवाइड कराऊंगी, जिससे आपकी प्रिपरेशन और नेक्स्ट लेवल हो जाने वाली है। और अगर आप cbse बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं केजी से लेकर क्लास 12 तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर आप स्टेट बोर्ड से हैं, जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं 6 से लेकर क्लास 12 तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर आपको ई बुक्स एंड E-Notes चाहिए तो उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो भाई विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं आज का धमाकेदार सेशन, जिसके अंदर मैं शुरू करने जा रही हूँ चैप्टर फर्स्ट ऑफ biology class 9th का है, the fundamental unit of life. तो इससे पहले मैंने केमिस्ट्री का चैप्टर 1 कंप्लीट कर दिया है, मैटर इन our surrounding. तो अगर आपने वो चैप्टर मिस कर दिया है तो जल्दी से जाकर देख लीजिए, चैनल पर आपको मेरे सारे के सारे लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो आज हम लोग इस सेशन में स्टूडेंट्स इस चैप्टर का ओवरव्यू करने वाले हैं। ओवरव्यू क्या होता है मैम? ओवरव्यू होता है स्टूडेंट्स के आपको ये आइडिया लग जाता है कि आपको इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ना है। तो आज के बाद जब आप, अभी मैं आपको इसको पढ़ा दूंगी, आपने कॉपी तो ले ली होगी, पेन भी ले लिया होगा, हेडिंग भी लगा ली होगी, the fundamental unit of life chapter 5 लगा ली है या नहीं लगा ली है? अगर नहीं लगाई है तो जल्दी से लगा लीजिए और सेशन को लाइक कर दीजिएगा और रेड हार्ट को जरूर कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए भाई शुरू करते हैं chapter overview. तो chapter overview का मेन जो हमारा मतलब मेरा जो कंसर्न है वो यही है कि आपको ये पता होना चाहिए कि चैप्टर के अंदर क्या-क्या हमें पढ़ना है, क्योंकि अगर आपको एक बार ये पता चल गया कि हमें चैप्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ना है तो आपके लिए वो चैप्टर बहुत ज़्यादा इजी हो जाने वाला है। तो chapter overview अब पता ही चल गया क्यों करना है हम लोगों को। चलिए देखिए, सबसे पहले स्टूडेंट्स हम पढ़ेंगे the fundamental unit of life cell, मतलब कि हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सेल के बारे में। सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे स्टूडेंट्स, सेल के बारे में पढ़ेंगे कि सेल क्या होती है, अ, कैसी दिखती है, क्या क्या मतलब उसके बारे में है, जो भी इंपॉर्टेंट होगा मैं सब आपको पढ़ाऊंगी। फिर आते हैं students, what is cell made of, cell किसकी बनी हुई होती है। It means के मतलब कि उसका कंपोजिशन क्या है, वो, अ, किससे बनी हुई है, कोई केमिकल है, क्या चीज़ है जिससे वो बनी हुई होती है। What is the structural organisation of the cell, मतलब कि उस सेल का स्ट्रक्चरल मतलब कि वो दिखती कैसी है, दिखती मतलब कि कुछ ना कुछ तो होगा ना उसके अंदर। जैसे अब हम लोग हैं, मैं, जैसे मैं अगर आपको दिख रही हूँ तो आपको दिख रहा होगा मेरे सर पे बाल हैं, है ना, मतलब इस तरीके से आपको एक अपीयरेंस नजर आती है। तो ऐसी सेल की भी कुछ ना कुछ अपीयरेंस होने वाली है, उसको हम लोग पढ़ेंगे स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। फिर हम लोग, हम लोग देखेंगे student cell theory. Cell theory क्या होती है, अभी रुको जरा बताऊंगी सब कुछ क्या होता है। फिर प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक सेल है आपका। नेक्स्ट स्ट्रक्चर ऑफ सेल के वो सेल दिखती कैसी है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है, सेल वॉल क्या होता है, न्यूक्लियस क्या होता है, साइटोप्लाज्म क्या होता है स्टूडेंट्स, फिर कुछ ऐसी सेल ऑर्गेनलीज जैसे कि ई आर, मतलब कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को ई आर बोला जाता है, ribosomes, Golgi apparatus, lysosome, mitochondria, plastids, chloroplast, vacuole, peroxisomes, centrosomes, इन सबको पढ़ना है। फिर हमें देखना है एनिमल एंड प्लांट सेल में क्या डिफरेंस होता है। तो ये सारे हमारे मेन टॉपिक्स इसमें रहने वाले हैं। और एक और टॉपिक आप और ऐड कर लेना जिसमें हम देखेंगे सेल डिवीजन। सेल डिवीजन में भी क्या आएगा आपका students, meiosis and mitosis, mitosis and meiosis. समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को? तो ये आपका main topics to be covered इस चैप्टर के रहने वाले हैं। अगर आपने इन टॉपिक्स को कर लिया तो ये चैप्टर आपका बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर एंड मास्टर हो जाएगा। तो चलिए भाई, अब मैं शुरू करके बताती हूँ आपको कि किस चीज़ में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है और क्या-क्या आपको याद रहना चाहिए इस सेशन के बाद। चलिए आ जाइए। तो सबसे पहले स्टूडेंट, सेल क्या होती है? सेल मतलब कि मैम सेल कहाँ से बनी, क्या ओरिजिनेशन था उस सेल का, क्या मतलब ऐसे कैसे आ गई सेल। देखिए जैसे कि आप लोगों को ये चीज़ अच्छे से पता होगी स्टूडेंट कि, अ, किसी भी ऑर्गेनिज्म को बनने के लिए, जैसे अगर मैं घर की ही बात करूं, जिस घर में आप बैठे हैं या जहाँ स्टूडियो में मैं काम कर रही हूँ इस वक्त, तो आपको पता होगा कि वो उसकी जो दीवारें हैं वो ब्रिक से बनी हुई हैं, मतलब ईंटों से बनी हुई हैं। सही बोल रही हूँ मैं इस बात को? यस मैम, आप सही बोल रही हैं इस बात को। तो हम ये देखते हैं कि वो जो ब्रिक से बनी हुई आपकी क्या होती हैं, वो मतलब ब्रिक पूरी वॉल जो है वो आपको वॉल नज़र आ रही है, बहुत स्मूथ नज़र आ रही है, बहुत टेक्सचर उसका बढ़िया है, बट कभी आपने सोचा कि वो उस टाइम पे ऐसी नहीं होगी, मतलब वो किसी ना किसी छोटी चीज़ से मिलकर बनी है। ऐसे कि एक ऑर्गेनिज्म, अगर हम अपनी बात करें स्टूडेंट्स, तो हम भी ऐसे नहीं है जैसा आपको दिख रहे हैं, हम भी छोटे-छोटे एक ब्लॉक से मिलके बने हुए हैं जिनको हम बोलते हैं सेल। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स हम जिसको सेल बोलते हैं? तो सेल क्या होता है? Cell is a building block of the body, मतलब कि आपकी बॉडी को बनाने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल क्या है? सेल का है। अगर मैं आपको बताऊं एक ऑर्गेनिज्म का क्या ऑर्गेनिज्म बना कैसे है, तो आप इस चीज़ पर ज़रूर नज़र डाल सकते हैं कि सबसे पहले मैम सेल थी, आइए बताऊंगी सेल के बारे में भी। फिर इस सेल, जब सेल्स मैम बहुत सारी सेल्स जब ग्रुप में आ जाती हैं, जब बहुत सारी सेल्स स्टूडेंट्स ग्रुप में आ जाती हैं तो वो बना लेती हैं टिश्यू। क्या बना लेती हैं? टिश्यू। एंड ग्रुप में आना ही इज नॉट द थिंग, अगर वो एक ग्रुप में आकर एक सा ही फंक्शन परफॉर्म कर रही हैं, है ना, एंड वो एक से ही साइज एंड, uh, शेप में सिमिलर है, then they form a tissue. Then अगर आपका टिश्यू बहुत सारा एक साथ आ जाए, मतलब कि काम करना शुरू कर दे एक साथ ग्रुप में आ जाए, तो वो बनाता है स्टूडेंट ऑर्गन। क्या बनाता है? ऑर्गन। फिर ऑर्गन से बनता है स्टूडेंट्स ऑर्गन सिस्टम। क्या बनता है? Organ system.
वैसे तो टिश्यू से पहले टिश्यू सिस्टम बनेगा, फिर ऑर्गन, फिर ऑर्गन सिस्टम, एंड then यहाँ से पूरा का पूरा एक ऑर्गेनिज्म तैयार होता है। पूरा का पूरा क्या रेडी होता है स्टूडेंट्स? ऑर्गेनिज्म तैयार होता है। डन। इस तरीके से एक ऑर्गेनिज्म बना कि सबसे पहले मैम सेल आई, फिर बहुत सारी सेल ग्रुप में चली गई, उन्होंने एक सिमिलर फंक्शन को परफॉर्म करना शुरू करा and they form a tissue, और उन्होंने क्या बना दिया? टिश्यू बना दिया। फिर बहुत सारे टिश्यू एक साथ आए और उन्होंने बनाया टिश्यू सिस्टम। क्या बनाया? टिश्यू सिस्टम बनाया। देन टिश्यू सिस्टम बनाने के बाद आप इसको लिख लीजिए, कभी आप बाद में बोलें कि मैम आपने लिखवाया क्यों नहीं हमें। हाँ, tissue system and then ultimately they form a organ, organ and then organ system बना। तो अभी आपके लेवल पर क्या चीज शुरू होने जा रही है, ये पूरा का पूरा ना क्लास ट्वेल्व तक तुम्हें पूरा का पूरा सिखा दिया जाएगा, ये सब कुछ यहाँ से आगे तक, मतलब ये बिलीव नहीं करोगे इससे आगे भी जाने क्या क्या सीख चुकोगे तुम क्लास ट्वेल्व तक। तो अभी जो आपका बेस है, मतलब कि जो आपको क्लास नाइन्थ के अंदर पढ़ना है, वो सिर्फ आपके दो टॉपिक्स रहने वाले हैं इनमें से, इस फ्लो चार्ट में से सेल अलग चैप्टर है पूरा का पूरा इसके ऊपर, एंड टिश्यू। तो सेल तो अब हमारा चैप्टर शुरू हो ही चुका है मैम, और इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर रहेगा टिश्यू बायोलॉजी का, ठीक है। तो हम ये देख रहे थे सेल। तो सेल क्या होती है, कैसी होती है, देखिए सेल की डिस्कवरी कैसे हुई। आपको क्या लगता है कि सेल कैसे आई? पहले तो आपको ये पता चलेगा कि मैम सेल क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है वो सेल से ही मिलकर बना हुआ है, बहुत सारी सेल्स ने उस ऑर्गेनिज्म को मिलकर बनाया है। अब आप ये सोच रहे हो कि मैम ये सेल डिस्कवर कैसे हुई। देखिए सेल कैसे डिस्कवर हुई स्टूडेंट्स, उसके लिए एक साइंटिस्ट थे रॉबर्ट हुक। क्या नाम था उनका? रॉबर्ट हुक उनका नाम था। वो क्या कर रहे थे, देखिए वो ना मतलब उन्होंने एक माइक्रोस्कोप बनाया था, खुद से डिस्कवरी करी थी उस माइक्रोस्कोप की, एंड उस माइक्रोस्कोप को डिस्कवर जब उन्होंने करा, मतलब बनाया खुद से, तो उनको ना ऐसी बहुत सारी मतलब कि वो बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व कर रहे थे। देन उन्होंने क्या करा, उन्होंने जो, अ, ट्री जो होता है ट्री, उसकी जो बार्क होती है, देन उसको उन्होंने ऑब्जर्व किया एंड ही फाउंड दैट कि उसके अंदर कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट थे। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया। देखिए उसके अंदर उन्होंने क्या चीज़ ऑब्जर्व करी कि उसके अंदर ना कुछ ऐसे स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट थे, हनी कॉम जैसे। हनी कॉम क्या होता है? अ, वो जो मधुमक्खी का छत्ता होता है ना, ऐसा कुछ, ऐसा ऐसा, ये था हनी कॉम। हनी कॉम जैसा उनको एक स्ट्रक्चर नजर आया, ठीक है। फिर उन्होंने क्या चीज़ नोटिस करी, उन्होंने देखा कि ऐसे ना देखिए कुछ मॉन्क होते हैं, मॉन्क क्या होते हैं स्टूडेंट्स, जो मतलब कि रिलीजियस, अ, पीपल होते हैं जो चर्च में रहते हैं, तो उनके ना रूम्स भी कुछ ऐसे ही शेप के होते थे उस टाइम पे। तो उन्होंने इस वर्ड को नाम दिया, उसको हम बोलते थे सेला। क्या बोलते थे? सेला, ठीक है। तो हमने यहाँ पे एक चीज़ देखी कि इसको ये जो सेल नाम पड़ा है ना, ये इसी वजह से पड़ा है क्योंकि जो मॉन्क के कमरे होते थे वो कुछ ऐसे ही नजर आते थे जैसी ये उन्हें सेल नजर आई थी, जैसी उन्हें सेल नजर आई थी, उस बार के अंदर कुछ ऐसा अरेंजमेंट उन्हें नजर आया था, इसलिए इसका नाम पड़ा सेल। क्या नाम पड़ा इसका? सेल नाम पड़ा, क्योंकि ये मॉन्क के उन कमरों जैसे नजर आ रहे थे, तो इसलिए उसका नाम सेल पड़ गया। डन। तो उन्होंने जो डिस्कवरी करी थी, रॉबर्ट हुक के द्वारा जो डिस्कवरी हुई थी वो कैसी थी? वो एक डेड सेल की डिस्कवरी थी, वो लिविंग नहीं थी सेल, वो डेड सेल थी। क्या थी?
वो जो रॉबर्ट हुक ने जो डिस्कवरी करी थी, रॉबर्ट हुक ने जो डिस्कवरी करी थी स्टूडेंट्स, वो एक डेड सेल की डिस्कवरी थी, डेड सेल। तो मैम लिविंग सेल कौन लेकर आया? लिविंग सेल को पिक्चर में लेकर आए एंटोन वॉन ल्यूवेनह्यूक। देखो आप इसको कैसे याद रखोगे, हुक, हुक ऐसे याद रखना, हुक, तुमने किसी के गले में हुक डाल दिया, अब जब तुमने हुक डाल दिया उसके गले में तो वो मर गया। तो मतलब डेड सेल की डिस्कवरी किसने करी थी? रॉबर्ट हुक ने करी थी। हुक डाल के मार दो उसको जान से, ठीक है। ऐसा तुम बोलोगे ऐसे ही सिली सिली चीजों से याद होंगी ये सारी चीजें, ठीक है। फिर क्या मैंने बताया कि एवी ल्यूवेनह्यूक जो थे वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने स्टूडेंट्स लिविंग सेल की डिस्कवरी करी, लिविंग सेल की डिस्कवरी करी। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें ऑब्जर्व करी, जैसे क्या, ये क्या इन्होंने क्या काम करा, इन्होंने पॉन्ड वाटर लिया एंड उसको ऐसी माइक्रोस्कोप के नीचे डाल के देखा, एंड जब इन्होंने उसको माइक्रोस्कोप के नीचे डाल के देखा तो ही ऑब्जर्व that कि कुछ चीज़ उसमें मूव कर रही है, कुछ चीज़ उसमें मूव कर रही है। जैसे वो क्या हो सकता है, वो अमीबा हो सकता था, पॉन्ड वाटर में से लेकर आए थे तो कुछ भी चीज़ वहाँ पे थी, मतलब अमीबा वगैरह था वहाँ पे। तो उससे हमें ये चीज़ पता चली कि लिविंग सेल्स हैं जिसकी डिस्कवरी किसने करी थी, एवी ल्यूवेनह्यूक ने, ठीक है। तो ल्यूवेन, ल्यूवेन, ल्यूवेन से याद रखो लिविंग, ल्यूवेन से क्या याद रखना है आप लोगों को, लिविंग चीज़ याद रखनी है। समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को। फिर जो एक साइंटिस्ट थे स्टूडेंट्स, थियोडर श्वान, क्या नाम था उनका, थियोडर श्वान उनका नाम था, एंड एक थे आपके शेल्डन, ठीक है। तो क्या था इन लोगों का सीन, इनका सीन ये था, मेथियास शेल्डन उनका पूरा नाम था। क्या नाम था उनका, मेथियास शेल्डन, ठीक है। तो वो जो मेथियास शेल्डन थे स्टूडेंट्स, उन्होंने प्लांट सेल की डिस्कवरी करी थी। प्लांट सेल की किसकी डिस्कवरी करी थी, plant cell. Plant cell is in the sense, इन्होंने ये, इन्होंने ही पता लगाया था कि जो प्लांट्स होते हैं वो भी सेल के ही बने हुए होते हैं। तो इसका मतलब ये बोला जाता है कि प्लांट सेल की डिस्कवरी मैथियास शेल्डन ने करी थी। अब इसको याद कैसे रखोगे मैम, याद ऐसे रखोगे, मेथियास, मेथी, मेथी क्या होती है, मेथी एक सब्जी होती है, तो मतलब कि वो एक प्लांट है, तो इसका मतलब मेथियास शेल्डन ने किसकी डिस्कवरी करी थी, प्लांट सेल की डिस्कवरी करी थी। तो इसको याद आप ऐसे रख सकते हो। फिर स्टूडेंट्स एक साइंटिस्ट है थियोडर श्वान, थियोडोर श्वान, इन्होंने स्टूडेंट्स एनिमल सेल की डिस्कवरी करी थी। किसकी, एनिमल सेल की। देखिए इनकी पूरी डिटेल कहानी तो मैं तुम्हें सेल थियरी में बताऊंगी, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है इनकी। देखिए जो मेथियास शेल्डन था ना, वो जब इनसे मिला थियोडर श्वान से, उन्होंने बताया, मतलब इन्होंने, इन्होंने इनको बताया कि भाई आप तुम, मतलब इन्होंने बोला थियोडर से कि श्वान तुझ, तुझे पता है कि जो प्लांट्स होते हैं वो सेल के बने हुए होते हैं। तो इन्होंने बोला अच्छा ठीक है। तो अब इसने चालाकी में क्या किया थियोडर ने, इसने प्लांट्स के ऊपर भी डिस्कवरी करना शुरू कर दिया और इसने एनिमल्स के ऊपर तो ये कर ही रहा था। तो इसका नाम जब आप पढ़ते हैं तो आप ये देखते हैं वहाँ पे लिखा हुआ आता है कि थियोडर श्वान ने animal cell and plant cell के बारे में बताया था कि animals and plants both are जो होते हैं सेल से बने हुए होते हैं। और बाद में इन्होंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में भी डिस्कशन किया था कि इन इन सेल्स के ऊपर कुछ एक लेयर भी प्रेजेंट होती है जिसको आज हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं। बट हम लोग तो भाई बिल्कुल क्या करते हैं, फेयर काम करते हैं। हमें ये चीज़ पता थी कि जो मेथियास श्लाइडेन थे उन्होंने एक साल पहले ये काम कर दिया था। जो थियोडर श्वान की जो मतलब कि बुक आई थी वो एक साल बाद आई थी इनसे, तो हमने दोनों को ही क्रेडिट दिया है यहाँ पर, क्योंकि काम उनका भी था प्लांट सेल को डिस्कवर करने में। समझ में आ गया वाला पॉइंट? यस मैम समझ गया, रेड हार्ट कमेंट कर दीजिए। उसके बाद स्टूडेंट्स आप देखेंगे कि बहुत सारी और साइंटिस्ट भी आप पढ़ेंगे, जैसे कि आप पढ़ेंगे एक रॉबर्ट ब्राउन के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे आप? रॉबर्ट ब्राउन। रॉबर्ट ब्राउन के बारे में आप पढ़ेंगे तो रॉबर्ट ब्राउन जो थे स्टूडेंट्स उन्होंने न्यूक्लियस को डिस्कवर करा था। अच्छा, आप अब थियोडर श्वान को कैसे याद रखोगे? सोचो, देखो श्वान, श्वान से ऐसा नहीं याद आता जैसे वो एक बर्ड है स्वान, और स्वान क्या है, एक एनिमल है, तो मतलब कि एनिमल सेल की डिस्कवरी थियोडर श्वान ने करी थी। ठीक है, याद हो जाएगा? यस मैम, बड़ा ही मजा आ रहा है ऐसे ट्रिक से याद करने में। अब स्टूडेंट्स रॉबर्ट ब्राउन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने न्यूक्लियस की डिस्कवरी करी थी। तो न्यूक्लियस को आप रॉबर्ट ब्राउन से कैसे याद रखोगे? तो ऐसे याद रखना कि जब आप न्यूक्लियस को देखते हो सेल के अंदर तो आपको डार्क कलर नहीं नजर आता अंदर से कि बहुत डार्क सा कुछ है अंदर चल रहा है। तो इसका मतलब जैसे ब्राउन, ब्राउन क्या होती है, ब्राउनी नहीं होती, ब्राउनी एंड ब्राउनी थोड़ा सा ब्राउन कलर का अंदर से डार्क सा नजर आ रहा है आपको। तो ऐसे आप याद रख सकते हैं कि रॉबर्ट ब्राउन ने वो ब्राउनी जो थी वो न्यूक्लियस था, उस ब्राउनी का नाम क्या था, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस की डिस्कवरी करी थी। समझ में आ गया? तो ये सारे साइंटिस्ट आप पढ़ेंगे इसके अंदर सेल के अंदर, जब मैं आपको सेल पढ़ा दूंगी। पहली बात, सेल को सबसे पहले डिस्कवर किसने करा था, रॉबर्ट हुक ने करा था, जो एक डेड सेल थी। ठीक है, उन्होंने कॉर्क पे, कॉर्क पे काम कर रहे थे वो। उसके बाद फिर एवी लीवन ह्यूक ने क्या काम करा था, इन्होंने अपना खुद का एक माइक्रोस्कोप बनाया था, जिसमें इन्होंने क्या काम करा, इन्हें बहुत शौक चढ़ रहा था चीज़ें इधर से उधर देखने का कि उस माइक्रोस्कोप के नीचे मैं देखूंगा, तो ये जाके पॉन्ड वाटर लेकर आए। इन्होंने जब उसको ऑब्जर्व करा अंडर the microscope तो इन्होंने एक चीज़ नोटिस करी कि उसमें कुछ ऐसे तैर रहा है, मतलब कि कुछ चल रहा है, तो वहाँ से लिविंग सेल की डिस्कवरी हो गई। अ, फिर मेथियास श्लाइडेन, इन्होंने प्लांट सेल की डिस्कवरी करी, तो याद रखना मेथी, मेथी क्या है, प्लांट है। फिर थियोडर श्वान, श्वान, श्वान क्या है, स्वान, ठीक है, तो स्वान से आप याद रखेंगे कि वो क्या है आपका एनिमल सेल की डिस्कवरी करी थी, रॉबर्ट ब्राउन ने न्यूक्लियस की करी थी। ये चीज सारे के सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, सब कुछ नोटबुक में याद हो जाना चाहिए, लिख देना चाहिए बिल्कुल। आगे बढ़ जाऊं, ठीक है मैम। फिर और इसका डिटेल हम सेशन के अंदर देखेंगे। फिर सेल किसकी बनी होती है स्टूडेंट्स, उसकी केमिकल कंपोजिशन क्या है, लाइक के कार्बन की बनी हुई है, किसकी बनी हुई है, क्या क्या एलिमेंट्स उसमें यूज हुए हैं। What is the structural organisation of cell, जैसे कि इसमें बात करेंगे न्यूक्लियस के बारे में स्टूडेंट्स, स्ट्रक्चर किससे बना हुआ है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ना, साइटोप्लाज्म, सेल वॉल, इन सब के बारे में स्टूडेंट्स हम लोग इसके अंदर बात करेंगे कि मतलब सेल बनी हुई किससे है बेसिकली, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको एक, अ, सेल दिखाऊं, रुक जाओ अभी दिखाती हूँ मैं आपको। फिर आते हैं स्टूडेंट्स सेल थियरी। देखिए सेल थियरी जो थी वो तीन साइंटिस्ट ने मिलकर दी थी। Cell theory was given by three scientist. कौन कौन थे उसमें, मेथी था, श्वान था और एक और साइंटिस्ट है रुडोल्फ वर्चो। मेथियास रुको, Matthias Schleiden, Theodor Schwann and Rudolf Virchow. Cell theory क्या कहती है स्टूडेंट? सेल थियरी ये कहती है कि इन्होंने बताया, इन दोनों के स्टेटमेंट थे, श्लाइडेन एंड श्वान के स्टेटमेंट ये थे कि जो एनिमल और प्लांट्स होते हैं वो सेल्स के बने हुए होते हैं। डन, ये चीज़ उनकी बोली थी। बट ये, ये नहीं बता पाए थे कि वो जो सेल्स हैं वो आई कहाँ से हैं, मतलब उनको जन्म किसने दिया, वो कहाँ से आई, मतलब ये एग्जिस्टेंस नहीं बता पाए थे उसकी। उसके बारे में बताया था रुडोल्फ विर्चो ने, जिसका एक स्टेटमेंट भी बहुत फेमस है, ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला। इस बात का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? इसका मतलब है कि जो सेल्स एग्जिस्ट कर रही हैं वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही आई हैं। It means कि मान लीजिए कोई न्यू सेल है तो वो न्यू सेल किसी पुरानी सेल से ही बनी है, इसका मतलब ये था। तो ये स्टेटमेंट देने के बाद पूरी की पूरी सेल थियरी बनती है जो तीन साइंटिस्ट ने दी थी। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछी भी जाती है। चलिए नेक्स्ट आते हैं students, prokaryotic cell and eukaryotic cell. देखिए प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक का क्या मतलब होता है। देखिए प्रोकैरियोटिक, ध्यान से देखना, मतलब ही नाम में ही मतलब है। देखो प्रो का मतलब होता है प्रिमिटिव, क्या मतलब होता है स्टूडेंट्स? प्रिमिटिव। और कैरियोटिक का मतलब होता है स्टूडेंट्स न्यूक्लियस। ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनका न्यूक्लियस प्रिमिटिव था, प्रिमिटिव मतलब बहुत ही पुराना था, अनडेवलप्ड था, डेवलप्ड भी नहीं हुआ था, ठीक है। तो वो क्या होते हैं आपके प्रिमिटिव न्यूक्लियस वाले ऑर्गेनिजम्स होते हैं प्रोकैरियोट्स। इनके पास ज़्यादा चीज़ें थी नहीं, बिल्कुल भी नहीं थी इनके पास ज़्यादा चीज़ें। कैसे थे, कैसे दिखते थे, सब कुछ डिटेल सेशन के अंदर आएगा। अभी इतना याद रखो कि प्रोकैरियोट्स का मतलब होता है ऐसी सेल्स जिनका न्यूक्लियस प्रिमिटिव होता है। एंड यूकैरियोटिक में eukaryotes, eukaryotic cells students, you का मतलब होता है एडवांस। क्या मतलब होता है इसका? एडवांस। क्या मतलब होता है इसका? इसका मतलब होता है स्टूडेंट्स एडवांस। और न्यूक्लियस, एडवांस न्यूक्लियस, कैरियोट का मतलब होता है स्टूडेंट्स न्यूक्लियस। ऐसी सेल्स जिनके पास उनका बहुत ही एडवांस न्यूक्लियस था। एडवांस न्यूक्लियस का मतलब क्या होता है? बिल्कुल वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस था वो, और उसकी अच्छे से मतलब कि मेम्ब्रेन वगैरह सब कुछ प्रेजेंट थी। समझ में आ गया? अगर मैं इस बेसिस पर आप लोगों को बताऊं तो मैं आपको बता सकती हूँ इनके पास न्यूक्लियस डेवलप्ड नहीं था और इनके पास डेवलप्ड न्यूक्लियस था। तो हम लोग, हमारी कैटेगरी एनिमल सेल्स की कैटेगरी यूकैरियोट सेल में आती है। प्रोकैरियोट में आपके बैक्टीरियाज वगैरह जाते हैं और बहुत सारी चीज़ें आती हैं, मैं सब कुछ बताऊंगी आप लोगों को, ठीक है, वो भी डिटेल सेशन में। फिर आता है स्टूडेंट्स स्ट्रक्चर ऑफ सेल। हम देखेंगे कि सेल कैसी दिखती है, लाइक के उसका अपीयरेंस कैसा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एनिमल सेल, प्लांट सेल, इन दोनों का डिफरेंस के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। फिर आते हैं students plasma membrane. Plasma membrane क्या होती है? देखिए अगर मैं आपको एक चीज, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, सबका ले लिया आपने स्क्रीनशॉट, ठीक है, आगे बढ़ जाऊं? यस मैम, बढ़ जाइए। अगर मान लो मैं एक सेल बनाऊं यहाँ पे, मतलब ये एक ऐसी सेल है, मतलब कि ये सेल एग्जिस्ट नहीं करती है जो मैं बना रही हूँ यहाँ पे, ये मेरी एक मनगढ़ंत कहानी की वाली सेल है, फिक्शनल सेल है, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत सारे फीचर्स एक ही सेल में दिखाने वाली हूँ अब आप लोगों को। देखिए तो इसके अंदर ना बहुत सारी चीज़ें प्रेजेंट होने वाली हैं, जैसे न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा इसके अंदर, होगा ना न्यूक्लियस यहाँ पे इसके अंदर प्रेजेंट, अगर मतलब यूकैरियोटिक सेल है समझ जाओ इस टाइप इस टाइप से, बट अभी ये सब छोड़ो, तो इसके अंदर जो भी कंटेंट रहेगा, जैसे कि यहाँ पे ऐसे साइटोप्लाज्म भी रहने वाला है, अंदर बहुत सारा कंटेंट होगा, अभी अंदर वाला छोड़ो। देखो अब अंदर वाला कंटेंट बाहर वाली इन्वायरमेंट से कैसे सेपरेट है, with the help of a membrane, thin membrane है, उसको हम बोलते हैं स्टूडेंट्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्या बोलते हैं हम लोग? Plasma membrane. तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन अंदर वाले कंटेंट को, सेल के इनसाइड वाले कंटेंट को बाहर के एटमॉस्फेयर के कंटेंट से सेपरेट करके रखती है, जिसको हम बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होती है मैम, कैसी होती है, उसके लिए डिटेल्ड सेशन का वेट करो, क्योंकि मैं वहीं पे ही तुम्हें पूरी की पूरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन याद करा दूंगी, इतना प्रॉमिस है। चलिए समझ में आ गया। फिर उसके बाद स्टूडेंट्स अगर ये एक प्लांट सेल होती, जैसे कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है सेल वॉल, अगर एक प्लांट सेल होती तो स्टूडेंट्स हम यहाँ पे देखते हैं कि इसके ऊपर एक एक्स्ट्रा कवरिंग प्रेजेंट होती है, यहाँ पर जो क्या एक एक्स्ट्रा कवरिंग इसके ऊपर यहाँ पर ऐसे प्रेजेंट होती है स्टूडेंट्स, यहाँ पर ऐसे, और इसको हम बोलते हैं सेल वॉल। क्या बोलते हैं हम लोग स्टूडेंट्स इसको? Cell wall. एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है कि सेल वॉल जो है वो सिर्फ प्लांट सेल के अंदर ही प्रेजेंट होने वाली है, सिर्फ प्लांट सेल में, और फंजाई में मिलेगी आपको ये, ठीक है, देखने के लिए, और बैक्टीरिया में मिलेगी। एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं पाई जाती, एनिमल सेल में सेल वॉल नहीं पाई जाती है। इसको इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको लिख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। समझ में आ गया इतना पॉइंट आप लोगों को कि सेल वॉल, अब सेल वॉल क्या होती है मैम, अ, अ, कैसी होती है, क्या है, इसका सारा का सारा डिटेल लेक्चर का वेट करो, उसमें मैं आपको बताऊंगी कि सेल वॉल क्या होती है। इतना आप याद रखो कि सेल को, सेल का सारा कंटेंट एक मेम्ब्रेन के थ्रू, मतलब कि बाहर से सेपरेट हुआ हुआ है, जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। और अगर ये सेल कोई प्लांट सेल होती या कोई बैक्टीरियल सेल होती या फिर कोई फंगल सेल होती तो इसके पास एक और एक्स्ट्रा कवरिंग होती जिसको हम बोलते हैं सेल वॉल। डन, इतना समझ में आ गया? यस मैम आ गया है। फिर स्टूडेंट्स यहाँ पे बात हुई है न्यूक्लियस की। अब मान लो न्यूक्लियस क्या होता है, जैसे मान लो ये एक प्रोकैरियोटिक सेल है, इमेजिन के it is, this is a prokaryotic cell. तो आप यहाँ पे देखते हैं स्टूडेंट्स के यहाँ पर आपको एक स्ट्रक्चर विजिबल होता यहाँ पर, ठीक है, और इसके अंदर बहुत सारी चीजें चल रही होती, मतलब कि बहुत सारा एक्टिविटी इसके अंदर चल रहा होता है। जैसे आपको इसके अंदर ऐसे, आपको इसके अंदर ऐसे कुछ स्ट्रक्चर भी पड़े हुए नजर आते हैं, ऐसे ऐसे बताऊंगी ये क्या है, ये है क्रोमोसोम्स। क्या है स्टूडेंट्स, ये क्रोमोसोम है। फिर आपको इसके ऊपर ऐसे कवरिंग नजर आती, यहाँ पर ऐसे कवरिंग रहती, इसको हम बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ये था न्यूक्लियस, क्या था ये? ये था न्यूक्लियस था। फिर इसके अंदर आपको एक और डार्क रीजन भी नजर आता, एक अंदर एक ऐसे डार्क रीजन भी नजर आता आपको, उसको हम बोलते हैं न्यूक्लियोलस। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स हम उसको? न्यूक्लियोलस बोलते हैं। तो ये न्यूक्लियस है। न्यूक्लियस को ब्रेन ऑफ द सेल भी बोला जाता है, क्योंकि सेल के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज चलती हैं वो सारी एक्टिविटीज न्यूक्लियस के थ्रू ही कंट्रोल करी जाती हैं। तो ब्रेन ऑफ द सेल कौन है हमारा? न्यूक्लियस ही है, ठीक है। तो न्यूक्लियस को डिटेल में पढ़ाऊंगी जब मैं न्यूक्लियस का लेक्चर लेकर आऊंगी। तो बिल्कुल भी ऐसा मत सोचो कि मैम एकदम एकदम क्या क्या हो रहा है, आपको इससे ये पता चल रहा है कि आपको इसके अंदर पढ़ना क्या है। क्योंकि जब मैं लेक्चर लेकर आऊंगी तो आपको थंबनेल देखते समझ में आ जाना चाहिए, अरे मैम ने इसका तो डिस्कशन किया था chapter overview के अंदर। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लिया आपने स्क्रीनशॉट इसका, रुक जाओ, अगर ऐसी हो सकता है, मूव नहीं हो सकता। चलो भाई नेक्स्ट आते हैं साइटोप्लाज्म। साइटोप्लाज्म क्या बताया, देखो अभी अगर अभी याद हो जो पीछे सेल बनाई थी मैंने स्टूडेंट्स, उसमें मैंने ये बोला था कि ये तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई, this is the plasma membrane. तो उसके अंदर स्टूडेंट्स यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर अंदर एक फ्लूइड प्रेजेंट होता है, एक फ्लूइड ऐसे प्रेजेंट होता है, और इस फ्लूइड में बहुत सारी ऑर्गेनलीज तैर रही होती हैं। ये फ्लूइड होता है प्रेजेंट, इसी को हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म। इसी को हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट? साइटोप्लाज्म बोलते हैं। बहुत सारी केमिकल रिएक्शन साइटोप्लाज्म के अंदर हो रही होती हैं, बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस हो रही होती हैं, एंड इसके अंदर बहुत सारी ऑर्गेनलीज फिट होती हैं। ऑर्गेनलीज क्या होती हैं स्टूडेंट्स, अभी बता रही हूँ ऑर्गेनलीज क्या होती हैं, ठीक है। तो समझ में आ गया साइटोप्लाज्म, इसकी केमिकल कंपोजिशन क्या है, कैसे बना ये, क्या इसका वो है, वो सब कुछ मैं आपको इसके सेशन में समझा दूंगी अच्छे से। फिर स्टूडेंट्स नेक्स्ट आते हैं सेल ऑर्गेनलीज। सेल ऑर्गेनलीज होती हैं जैसे हमारी बॉडी में ऑर्गन्स हैं, जैसे हार्ट, लंग्स, ये कुछ ना कुछ काम कर रहे हैं, ऐसी सेल के पास जो होती हैं उनको हम बोलते हैं सेल ऑर्गेनलीज। बहुत ज़्यादा छोटी छोटी होती हैं वो, तो इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, सेल ऑर्गेनलीज बोलते हैं। इसमें से बहुत सारी सेल ऑर्गेनलीज, जैसे कि मैं आपको बता देती हूँ कौन सी कहाँ कहाँ कैसे कैसे प्रेजेंट है। पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए आप इसका स्क्रीनशॉट। बढ़ जाऊँ आगे? यस मैम बढ़ जाइए। देखिए तो मान लीजिए मैं यहाँ पर एक सेल बना रही हूँ, तो स्टूडेंट जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि सबसे पहले तो यहाँ पे एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ऐसे, यह है न्यूक्लियस। क्या है स्टूडेंट्स, ये न्यूक्लियस है, और इसके ऊपर ऐसे मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट रहती है। तो हम ये देखते हैं स्टूडेंट्स कि इस मेम्ब्रेन की ना ऐसे आगे को, मतलब ये मेम्ब्रेन ना ऐसे आगे को बढ़ जाती है, ऐसे इसी की इनफोल्डिंग्स ऐसे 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 आगे को बढ़ जाती है, ठीक है। और ये जो बढ़ गई है ना, ये जो इनफोल्डिंग है इस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की, ये जो इनफोल्डिंग है ना इस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की, इसी को हम बोलते हैं स्टूडेंट्स एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या बोलते हैं हम इसको? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बोलते हैं, जिसको मैं ई आर से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, E R. E R is a short form for this. अब ये ई आर जो होते हैं ये फर्दर टू कैटेगरीज में होते हैं। एक होता है rough E R, rough E R और एक होता है स्टूडेंट्स आपका स्मूथ ई आर। तो ये क्या होता है इसको मैं डिटेल सेशन में बताऊंगी, सिर्फ आपको इतना पता होना चाहिए कि ई आर की एक ऐसी ऑर्गेनेली है जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये क्या है स्टूडेंट्स, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, ये क्या है, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की आगे फर्दर जो इनफोल्डिंग्स हैं वो है ई आर। समझ में आ गया वाला पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट स्टूडेंट्स आपका आता है राइबोसोम्स। राइबोसोम्स क्या होते हैं students, they are the burger like structures. जैसे बर्गर होता है ना, बर्गर, ऐसा बर्गर सा होता है ये, ये एक बर्गर लाइक स्ट्रक्चर होता है कुछ ऐसा सा। एक बड़ी सब यूनिट होती है इसकी और एक होती है इसकी छोटी सब यूनिट ऐसे, ठीक है। इसको हम बोलते हैं स्टूडेंट्स राइबोसोम। इसको हम क्या बोलते हैं, राइबोसोम बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है सेल के लिए, क्योंकि सेल में जितना भी प्रोटीन बनेगा वो राइबोसोम ही सिंथेसिस कराता है। समझ में आ गया वाला पॉइंट। अब हम ये देखते हैं कि कभी कभी क्या होता है, राइबोसोम ना इस ई आर से चिपके रहते हैं ऐसे, यहाँ पर ऐसे, इसके ऊपर ऐसे चिपके हुए रहेंगे ऐसे कहीं कहीं पर, जैसे मान लो यहाँ पे ऐसे चिपके हुए रहते हैं ऐसे ऐसे, यहाँ पर ऐसे, और कहीं कहीं पर एब्सेंट रहते हैं। तो जहां स्टूडेंट्स वो चिपके हुए रहते हैं, जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो पार्ट में डिवाइड होते हैं, रफ और स्मूथ। तो हम ये देखते हैं जहां जहां एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर राइबोसोम प्रेजेंट होता है उस वाले को हम बोलते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और जहां पर नहीं प्रेजेंट होता, जैसे इस वाले पार्ट में नहीं है ना इधर साइड, तो इसको हम बोलेंगे S E R, smooth endoplasmic reticulum. समझ में आ गया वाला पॉइंट? यस मैम, अब आ रहा है समझ में। फिर गोल्जी एपरेटस क्या होती है स्टूडेंट, देखिए जहां पर ई आर प्रेजेंट होता है ना वहीं पर उसकी ऐसे उससे शर्मा के बैठती है, ऐसे पीट करके बैठी हुई होती है ऐसे, यहाँ पर, यहाँ पे मैंने राइबोसोम बना दिया, बट आप ऐसे समझ जाओ, ऐसे पीट करके बैठी हुई होती है यहीं पे ऐसे ऐसे। This is the Golgi apparatus, या गोल्जी बॉडी भी हम इसको बोल देते हैं। इसका फंक्शन मैं आपको जब भी बताऊंगी, जब भी बताऊंगी मैं इसका फंक्शन क्या होता है, सब कुछ जब भी बताऊंगी डिटेल में, तो याद रखना गोल्जी बॉडी। ऐसे वाईफाई का साइन नहीं होता ये, ऐसा है बस, ये वाईफाई के साइन जैसा है, ऐसे याद रखो आप इसको। फिर स्टूडेंट्स आपको लाइसोसोम्स मिलेंगे। लाइसोसोम्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स, ऐसे छोटी छोटी ऐसे वेसिकल्स होती हैं, छोटी छोटी वेसिकल्स होती हैं ऐसे छोटी छोटी, ऐसे, जिनके अंदर बहुत तगड़े हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स भरे हुए होते हैं, एंजाइम्स भरे हुए होते हैं जो डाइजेशन में हेल्प करते हैं। बताऊंगी किस तरीके से करते हैं। तो ये क्या है, ये लाइसोसोम्स हैं, इनको suicidal bag of the cell भी बोला जाता है। क्या? Suicide bag of the cell भी इनको बोला जाता है। फिर आप देखेंगे यहाँ पे प्लास्टिड माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में बात हुई है। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होते हैं स्टूडेंट्स? टाइनी स्ट्रक्चर्स होते हैं, छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स होते हैं जो सेल के पास प्रेजेंट होते हैं। ये मेरी सेल छोटी पड़ गई है ना, ऐसे, और ऐसे इनफोल्डिंग्स रहती हैं इसकी। डबल मेम्ब्रेनस होते हैं, मतलब दो मेम्ब्रेन होती है, एक मेम्ब्रेन बाहर वाली सही रहती है एंड दूसरी वाली मेम्ब्रेन जो होती है स्टूडेंट्स इसकी, अ, फुल कवर रहती है। ये है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया सॉसेज जैसा इसका स्ट्रक्चर होता है। फिर एक ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं क्लोरोप्लास्ट। क्या बोलते हैं? क्लोरोप्लास्ट। ऐसा, दिस इज क्लोरोप्लास्ट। तो पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर मैं आपको आगे जो बची हुई है वो बताती हूँ। जल्दी से आप पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से ले लिया आपने इसका स्क्रीनशॉट। तो क्लोरोप्लास्ट समझ में आ गया आपको कि ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर होगा जो प्लांट सेल्स में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? प्लांट सेल्स के अंदर पाया जाता है। फिर स्टूडेंट्स आप देखेंगे वैक्यूल्स। वैक्यूल क्या होते हैं? अगर ये प्लांट सेल है, अगर एक प्लांट सेल है स्टूडेंट्स, तो हम ये चीज़ नोटिस करते हैं कि इसके पास एक ऐसा बड़ा सा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता, मतलब होते एनिमल सेल में भी हैं बट उसमें छोटे होते हैं, ऐसा बड़ा सा स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, इसको हम बोलते हैं वैक्यूल। इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शन है वैक्यूल का, पढ़ाऊंगी कि वैक्यूल का फंक्शन क्या होता है। और इसके अंदर ना 90% ऑफ द वाटर, जो सेल का 90% वाटर होता है वो वैक्यूल के अंदर ही स्टोर्ड रहता है, जिसकी वजह से आप देखते हैं कि ये प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है स्टूडेंट्स। प्लांट सेल का साइज भी इसी की वजह से बढ़ता है। जब ये बढ़ता है ना, देखो सेल वॉल की वजह से, सेल वॉल ना एक रिजिड स्ट्रक्चर होता है, तो उस पर ना ऐसे फोर्स लगती है, वैक्यूल के बढ़ने की वजह से उसके ऊपर फोर्स लगती है, जब जाके वो सेल बड़ी होती है, ठीक है। तो मैं आपको दिखाऊंगी एनिमेशन से कैसे वो बड़ी होती है, ऐसे ऐसे रहती है वो, इतनी से इतनी बड़ी हो जाती है वो एकदम से, ठीक है। तो वो वैक्यूल की वजह से होता है। फिर आपका पेरियोक्सोम एंड सेंट्रोसोम्स, ये कुछ और ऑर्गेनेलीज हैं जिनको मैं आपको और अलग से पढ़ाऊंगी। देखिए तो समझ में आ गया आप लोगों को कि मेनली आपको कौन कौन सी ऑर्गेनेलीज पढ़नी है, समझ में आ गया पूरा पूरा स्ट्रक्चर आप लोगों को। आप इसका ले लो स्क्रीनशॉट, तो वो हो गया था आपका। चलो भाई, तो ये आपके चैप्टर में था। फिर आपको पढ़ना है animal cell and plant cell का डिफरेंस, कि एक एनिमल सेल और एक प्लांट सेल में क्या डिफरेंस होता है। ये मैं आपको डिटेल सेशन के अंदर बताऊंगी कि क्या डिफरेंस होता है, हमें पूरा का पूरा डिफरेंस पूरे अच्छी तरीके से याद हो जाएगा। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, हाँ एक और पॉइंट आपको याद रखना है, यहाँ पे आप पढ़ेंगे सेल डिवीजन के बारे में। सेल डिवीजन, सेल डिवीजन के अंदर आप पढ़ेंगे माइटोसिस एंड मियोसिस के बारे में। आप माइटोसिस एंड मियोसिस के बारे में पढ़ेंगे स्टूडेंट्स। माइटोसिस एंड मियोसिस में माइटोसिस क्या होता है, मियोसिस क्या होता है, इसकी हेल्प से स्टूडेंट इन दो प्रोसेस की हेल्प से एक सेल डिवाइड करती है, एक सेल डिवाइड करती है माइटोसिस एंड मियोसिस की हेल्प से। नेक्स्ट स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आपके टॉपिक्स तो खत्म हो गए हैं कि जो जो आपको पढ़ने हैं, बट क्या टॉपिक लगाने से आप इस चैप्टर को मास्टर कर लेंगे? नहीं मैम, हमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। यस, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी स्टूडेंट्स। जितने भी ncert के अंदर क्वेश्चन आंसर्स हैं आपको वो सब लगाने पड़ेंगे, तो वो भी मैं लेकर आऊंगी। किस बात की टेंशन है, बिल्कुल भी टेंशन मत लो, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ncert सोल्यूशन में स्टूडेंट्स मैं आपके लिए लेकर आऊंगी इन टेक्स्ट और एक्सरसाइज दोनों ही, इन टेक्स्ट और एक्सरसाइज दोनों क्वेश्चन ही आपके वहां पर रहने वाले हैं, इन टेक्स्ट भी और एक्सरसाइज भी। इन टेक्स्ट में जो ब्लू कलर के क्वेश्चंस होते हैं ना, वो आपको वहां पे, अ, कराए जाएंगे। मैं पूरे के पूरे ब्लू कलर के क्वेश्चंस जो अंदर बुक में प्रेजेंट होते हैं वो कराऊंगी। फिर एक्सरसाइज क्वेश्चन जो ब-, पीछे की तरफ प्रेजेंट होती है चैप्टर में उसको कराऊंगी। एमसीक्यूज, इसके जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज मुझे लगते हैं वो मैं आपको सॉल्व कराऊंगी। फिर students MIQs, most important question from this chapter जो आपके एग्जाम्स में आएंगे वो मैं आपको कराऊंगी। और एक और टॉपिक आप और ऐड कर लीजिएगा यहाँ पर, assertion reason, assertion and reason, इनको भी हम लोग करेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका एग्जाम्स में आते हैं और ये आपको आने ही चाहिए। And the last complete chapter revision, और हम लास्ट में करेंगे इस चैप्टर का एक कंप्लीट चैप्टर रिवीजन जो शायद पार्ट्स में भी जाए बट होता ही है पूरा पूरा चैप्टर रिवाइज। मतलब यहाँ पर इस सेशन को अब मैं कर रही हूँ खत्म। मैंने आपको पूरी तरीके से इस चैप्टर का ओवरव्यू दे दिया है। अगर आपको सेशन पसंद आया तो जल्दी से सेशन को लाइक भी कर दीजिए और रेड हार्ट को भी ड्रॉप कर दीजिए। और अगर आप स्टूडेंट cbse बोर्ड के हैं, मतलब cbse बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं, तो हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं केजी से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की free of cost education. And अगर आप स्टेट बोर्ड से आते हैं जैसे MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन। और अगर आपको e books and e notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आ-, आप, आप हमें कहाँ कहाँ फॉलो कर सकते हैं ये और बता दूँ आप लोगों को। आप हमें यूट्यूब पर फॉलो कर सकते हैं, आपको पता ही है किस तरीके से करना है, कैसे करना है। जाइए Magnet Brains पर सर्च, अ, मतलब यूट्यूब पर जाइए, Magnet Brains को सर्च करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिएगा। उसके बाद और आप हमें कहाँ फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फॉलो कर सकते हैं through Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. तो भाई मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, पहला ही लेक्चर लेकर आने वाली हूँ इसका डिटेल, तो बने रहेगा मेरे साथ Magnet Brains पर। Thank you so much.